Hello friends, welcome back to my channel. I am Manoj Kumar और दोस्तों आज बात करेंगे अपने ई टेक्स्ट के EDI वाले लेआउट की। EDI वाले टेम्पलेट को पहले भी हम बेहतर तरीके से समझ चुके हैं। लास्ट वीडियो के अंदर हमने दोनों देखे थे, अपने EFT वाला टेम्पलेट उसका कैसा आउटपुट आता है, EDI वाला आउटपुट कैसा होता है, उनके स्ट्रक्चर कैसे होते हैं, दोनों चीज़ों को हमने बेहतर तरीके से समझा था। तो आज के वीडियो में पहले हम देखेंगे EDI template को यूज़ करके किस तरीके से अपना जो लेआउट है वो बना सकते हैं, लेआउट को किस रीजंस के लिए बनाते हैं, उसके लिए प्रीवियस वीडियो को जरूर देखिए। जो मेरे भाई लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या अभी मेरे साथ जुड़े हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूंगा सब सीक्वेंशियली लास्ट की वीडियो जरूर देखिएगा, सो that आपको समझ में आएगा कि ये दो तरीके के लेआउट क्यों होते हैं, कैसे बनते हैं, क्या बैकग्राउंड है, पहले ईबीएस में क्या होता था, अभी हम क्या करते हैं, बहुत कुछ आपको पता लगेगा। बट सब सीक्वेंशियली पीछे की वीडियोस जरूर देखिए। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। EDI template की बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि EDI template बनाए कैसे, तो यहाँ पे इसका बहुत सिंपल सा एक आंसर देने वाला हूँ। कुछ भी बनाने की जरूरत नहीं है। सिंपली जो टेम्पलेट, जो EDI template मैं आपको दिखाने वाला हूँ, इस टेम्पलेट को आप इजीली चाहें तो मेरे ब्लॉग से, जिसका डिस्क्रिप्शन नीचे है, वहां से भी कॉपी कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि ड्राइव पे रख के भी एक लिंक मैं जनरेट कर दूं सो that आप वहां से ले पाओ। तीसरी चीज, किसी चीज की भी जरूरत नहीं है, एक आरटीएफ फाइल बनाओ और जो लेआउट मैं आपको दिखा रहा हूं इस लेआउट को सिंपली हाथ से टाइप करके भी लिख दोगे तो आपका लेआउट बन जाएगा। तो कहां से डाउनलोड करें, क्योंकि EFT का और EDI का दोनों के टेम्पलेट स्टैंडर्ड होते हैं। एक बार आप कहीं से भी कॉपी कर लो, फिर जितनी रिपोर्ट चाहो उतनी रिपोर्ट के हिसाब से आप अपनी चेंजेस कर सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले हम एक छोटी सी क्वेरी बनाएंगे, किसकी, invoice ID, invoice number, amount and date की। देन अपने EDI template पर उसको अटैच करेंगे और EDI template को भी स्टैंडर्ड टेम्पलेट एक्चुअली कैसा दिखता है उसको भी हम देखेंगे। तो सबसे पहले लेके चलता हूं आपको फ्यूजन की लॉगिन स्क्रीन पर। सिंपली अपनी आईडी से यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद मैं होम विंडो पर सीधे यहाँ पे लैंड करूंगा। होम विंडो पर जाकर के मुझे रेस्पेक्टिव, क्योंकि मुझे इजीली पता है कि रिपोर्ट्स बनाने के लिए मुझे कहाँ जाना है, तो वहां पर जाकर के सिंपली मैं चूज करूंगा क्या, मुझे सबसे पहले चूज करना है टूल्स। कहाँ पर है मेरा टूल्स, ये मेरा टूल्स आ गया।
टूल्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कुछ यहाँ दिखती हैं, जो नहीं दिखती हैं उनको प्लस पे क्लिक करके आप अपने व्यू को पर्सनलाइज कर सकते हो, अपनी इस विंडो को पर्सनलाइज कर सकते हो। रिपोर्ट एंड एनालिटिक्स होता है, यहाँ पर क्लिक कर लिया, क्योंकि ये टेक्स्ट भी कहीं ना कहीं मेरी एक रिपोर्ट ही है। सिंपली ब्राउज कैटलॉग के ऊपर क्लिक करता हूँ। ब्राउज कैटलॉग पे क्लिक करने के बाद सिंपली मैं आ जाता हूँ यहाँ पर। ये स्क्रीन पहले भी आप लोगों ने बहुत बार देखी हुई है रिपोर्ट क्रिएशन के बाद, तो बिना टाइम वेस्ट किए जो चीज़ें हम पहले से जानते हैं वो हम कर लेते हैं फास्ट वे में। डेटा मॉडल एक बनाना पड़ेगा, क्योंकि डेटा मॉडल के बैकग्राउंड में ही मुझे एक एक्सएमएल मिलेगा, जो एक्सएमएल मेरा किस पर, मेरे लेआउट को, मेरे EDI वाले डेलीमीटर वाले लेआउट पर काम करेगा। क्या करना होता है, प्लस करना होता है, एक एसक्यूएल क्वेरी लिखता हूँ, एसक्यूएल क्वेरी का कुछ भी नाम देता हूँ, अपना एप्लीकेशन जिसके लिए मेरा फ्यूजन यहाँ पर है उस एप्लीकेशन को सेलेक्ट करता हूँ, सिंपली एक क्वेरी डाल देता हूँ। क्वेरी को थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ, क्वेरी में कुछ बहुत बड़ी चीज़ नहीं लिखी है। क्वेरी को देख लीजिए दोस्तों, सेलेक्ट लिखा हुआ है, invoice ID, invoice number, invoice amount और डेट के लिए देखिए, डेट के लिए मैंने यहाँ पे टू कैर लगा करके डेट का फॉर्मेट यहीं पर रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। बहुत सारे मेरे भाई अपने इस फॉर्मेट को वहां पर भी यूज करते हैं, कहां पर, अपने ई टेक्स्ट वाले टेम्पलेट पर। जिस तरीके से आरटीएफ के अंदर पहले दिखा देता हूं आपको, आरटीएफ जैसे ये पुराना आरटीएफ है जो मैं ईबीएस के अंदर यूज करता था, इसके अंदर अगर कोई जैसे अमाउंट का कॉलम है, राइट क्लिक करता हूँ, प्रॉपर्टीज पे जाता हूँ, तो अमाउंट के कॉलम के अंदर जाकर के मैं यहाँ पे फॉर्मेट बता सकता था। सेम तरीके से यहाँ पर भी EDI वाले EDI template भी मैं खोल लेता हूँ अभी के लिए, सो that समझ में आने लगे चीज़ें। इसको कैंसिल करता हूँ, खुलेगा नहीं ऐसे ही। ये EDI template मैंने यहाँ पे खोल दिया दोस्तों। EDI template के अंदर भी आप देखोगे तो फॉर्मेट देने का ऑप्शन है यहाँ पर भी, बट मैं सजेस्ट करूंगा अपने भाइयों को कि फॉर्मेट रिलेटेड जो भी काम करना है, जितना आप संभाल सकते हो उतना काम आप अपना क्वेरी लेवल पे ही करो। जैसा कि यहाँ पर मैंने इनवॉइस डेट को हैंडल किया है क्वेरी लेवल पे ही। सिंपली एपी इनवॉइसेज ऑल से मैंने एक डेटा सेलेक्ट करके और यहाँ पर रो नंबर हंड्रेड का एक लगा दिया है, सो that मेरा कम डेटा है, आपको इजीली अंडरस्टैंडेबल हो। तो ये एक डेटा आ गया है। व्यू कर लेते हैं डेटा को, यहाँ पे व्यू करता हूँ। व्यू करते ही मेरे पास कौन सा आता है, ट्री फॉर्मेट आता है। ट्री फॉर्मेट को यहीं पर रोकते हैं। अब अपने टेम्पलेट पे चलते हैं, क्योंकि ओवरऑल जाकर के तो ये टेम्पलेट पे ही अटैच होगा। अब मैं अपने EDI का टेम्पलेट, आप चीज़ों को कोरिलेट करना स्टार्ट करते हैं। पहले भी बताया था, कहाँ बताया था, यहाँ पर बताया था दोस्तों कि मेरे टेम्पलेट के अंदर तीन चीज़ें होती हैं। क्या क्या चीज़ें होती हैं टेम्पलेट के अंदर? EDI की बात कर रहे हैं तो EDI वाला ये रहा। सबसे पहले इसको पहचानेंगे कैसे कि इसमें लिखा रहता है डीलिमिटर।
बेस्ड, तो यहाँ देखते हैं मेरे में भी लिखा हुआ है डिलीमीटर बेस्ड, तो ये EDI वाला है। इसके बाद यहाँ पर कुछ कुछ इंफॉर्मेशन और है, इस पर बिल्कुल नहीं जाते हैं दोस्तों, इसको हम चेंज भी नहीं करते हैं, इसको हम छेड़ते भी नहीं है, एज इट इज रहने देते हैं। जो काम की चीज़ है उस पर चलते हैं, नीचे आते हैं सेकंड लेआउट पर। ये मैंने क्या बताया था, ये मैंने आपको टेबल हेडर बताया था। क्या बताया था? टेबल हेडर बताया था। टेबल की हेडिंग्स आप कैसे रखने वाले हो वो चीज़ें आपको यहाँ बतानी। टेबल की हेडिंग मेरी कहाँ पर स्टोर होंगी, ये डेटा डीएस क्या है, इसको बहुत अच्छे से समझना है आपको। अपने एक्सएमएल लेआउट पे जाना है, कहाँ जाना है, आपको जाना है अपने डेटा मॉडल। सबसे ऊपर देखिए दोस्तों डेटा डीएस लिखा हुआ है। डेटा डीएस हमने कहाँ पे दिया है, डेटा डीएस हमने हेडिंग में दिया है, लेबल में। और कहाँ दिया है, जहां पर मैंने बंद किया होगा अपने टेम्पलेट को लास्ट में, वहां पे भी दिया होगा। क्यों दिया है समझ में नहीं आया, बिल्कुल हो सकता है समझ में नहीं आया। हेडिंग से पहले लेबल क्यों दिया है, बिल्कुल समझ में नहीं आया। इसके लेआउट पे चलते हैं, इसको स्ट्रक्चर वे में लेके आते हैं। देखिए स्ट्रक्चर पे, स्ट्रक्चर पे समझने की इसने बताया कि जो रिपोर्ट का डेटा आप बना रहे हो उसके जो डेटा का स्ट्रक्चर है उसमें सबसे पहले ये वाला एक्सएमएल टैग है। कौन से वाला एक्सएमएल टैग? ये वाला एक्सएमएल टैग। तो सबसे पहले हेडिंग्स आएंगी, हेडिंग्स के अंदर ही मेरा डेटा आएगा। तो सबसे पहले हेडिंग का लेबल लिया और वो हेडिंग का लेबल मैंने एंड किया सबसे लास्ट में। देन हेडिंग वाले के अंदर ही मेरा लूप चलेगा जो मेरे डेटा को प्रिंट करेगा। तो लूप देखिए यहाँ पे एसक्यूएल क्वेरी से मेरे डेटा का लूप चले, लूप का नाम है जीवन, ग्रुप का नाम है जीवन। इसको स्ट्रक्चर वे में देखते हैं। देखिए ये एक्सएमएल टैग देख लिया, ये टेबुलर व्यू में भी देख लेते हैं यहाँ पर इसको एक बार, डेटा देन व्यू देन ये देखिए ग्रुप मेरा जो मेरा लूप चल रहा है, पहला इंफॉर्मेशन ये आया, दूसरा इंफॉर्मेशन ये आया, तीसरा आया, इंफॉर्मेशन चेंज हो रही है बार बार, लेकिन लूप मेरा जीवन ही यहाँ पर एग्जीक्यूट हो रहा है, एक ही लूप है। तो बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पर ये जीवन का देखिए लूप जो स्टार्ट हुआ है, यहाँ पर ये जीवन का लूप यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ तक, मतलब जो मेरी वैल्यूज आने वाली हैं उसके लिए मेरा G one is responsible, G one is responsible and G one is responsible. यही चीज टेक्निकली देखिए कौन बनाएगा मेरी ई टैक्स रिपोर्ट, हमेशा वो बंदा बना पाएगा दोस्तों जिसको फंक्शनली भी चीज़ों का आइडिया होगा कि पेमेंट फाइल क्या होती है, M T N forty file क्या होती है, एक्नॉलेजमेंट फाइल क्या होती है, बैंक किस तरीके का स्टैंडर्ड फॉर्मेट देता है मेरे को, जिसको देख करके मुझे अपना, देखिए इस तरीके का फॉर्मेट देता है बैंक, इस तरीके के फॉर्मेट को देख करके इस टेम्पलेट में कैसे सेट करूंगा टेक्निकली और फंक्शनली, जिस बंदे को नॉलेज होगी वो इजीली इसको अंडरस्टैंड कर पाए। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से क्लियर हो गया कि मेरे को कैसे अपनी चीज़ें टेम्पलेट पे लगानी है। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए डेटा हमने देख लिया, हाँ जी डेटा मेरा प्रॉपरली आ रहा है, टेबुलर फॉर्म में भी देख लिया। इस तरीके का ये डेटा मेरे यहाँ एक्सएमएल से बन के जाएगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, सेव एज सैंपल डेटा कर रहा हूँ। सबसे पहले सेव कर दिया, इस टेम्पलेट को भी सेव कर लेता हूँ जो डेटा मॉडल मैंने बनाया। जल्दी से कहाँ पे सेव करता हूँ, कस्टम लोकेशन पे जाके, यहाँ पे जाके इसको X X E D I, E D I नहीं, इसको ई टेक्स्ट देते हैं क्योंकि इसी वाले को हम उसके लिए वाले को हम उसके लिए भी यूज करेंगे। ई टेक्स्ट डी एम, ये एक डी एम मैंने बना दिया, इसको सेव कर देता हूँ। ये यहाँ पे सिंपली सेव हो गया है, सेव का चेक बॉक्स भी आ गया है, मतलब अब मेरा एक स्ट्रक्चर यहाँ पर रेडी है। और जो ये लेआउट बन रहा है, अगर इसको कोड पे क्लिक करूंगा, देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, स्ट्रक्चर दिख गया, डायग्राम में क्वेरी दिख गई, डेटा में डेटा भी दिख गया आपको दोस्तों, ये डेटा दिख गया। टेबुलर फॉर्म पे क्लिक करता हूँ, अगर इसी डेटा का एक्सएमएल कैसा बनेगा एक्सपोर्ट कर लेता हूँ दोस्तों। और अब इस एक्सपोर्ट वाली फाइल को खोलता हूँ और आपको देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ये मैंने खोल दिया। अब अपने टेम्पलेट पे चलते हैं। देखिए टेम्पलेट यहाँ से आपको इजी पकड़ में आएगा। यहाँ से सेम जो वही एक्सएमएल मेरे पास है, टेम्पलेट मेरे पास है, पुरानी ईबीएस से भी आप कोरिलेट करोगे कि एक्सएमएल मेरे पास है, टेम्पलेट मुझे बनाना है। तो ये देखिए सबसे पहले डीएस वाला डेटा सेट स्टार्ट हुआ, कहाँ पे एंड हुआ आपको दिख गया। बिल्कुल इसी तरीके का लेआउट आपके यहाँ पे भी है। देखिए कि डीएस यहाँ से स्टार्ट हुआ है और कहाँ पे जाके स्टार्ट यहाँ से हुआ है और एंड लास्ट में जाके हुआ है, बिल्कुल एक्सएमएल के तरीके से। फिर जीवन वाला है, जीवन वाला लूप चलता जा रहा है, इंफॉर्मेशन आती जा रही है। तो जीवन वाला लूप यहाँ से स्टार्ट हुआ, सॉरी यहाँ से स्टार्ट हुआ है और फिर इंफॉर्मेशन मेरी आती जा रही है। तो एक्सएमएल लेआउट समझ में आ गया। देन मेरे को अपना ये सेव भी कर दिया। अब इसको रिपोर्ट बना लेते हैं और अपने EDI वाले टेम्पलेट को वहां पर अटैच करते हैं। दोस्तों टेम्पलेट में मुझे नहीं लगता कोई कंफ्यूजन है। पहले वाले लेवल पे मेरे पास टेम्पलेट की इंफॉर्मेशन है, दूसरे लेवल पे हेडिंग रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, तीसरे लेवल पे मेरे पास मेरा डेटा आ रहा है मेरे पास यहाँ पर। और क्या बताया EDI में कुछ नहीं, केवल लेंथ बताया मैंने, थोड़ा सा समझ भी लेते हैं। यहाँ पर मैंने लेंथ बताया, उसका टाइप बताया है, हेडिंग का नाम दिया है। सेम पैटर्न में अगर यहाँ देखोगे डेटा में लेंथ बताया है, नंबर टाइप का नंबर बता दिया है, अल्फा तीन तरीके के डेटा टाइप होते हैं, नंबर होता है, अल्फा होता है और मेरा डेट होता है। डेट वाले को डेट बता दिया, अल्फा वाले को अल्फा न्यूमेरिक बता दिया, नंबर वाले को नंबर बता दिया। अब बारी आती है इस टेम्पलेट को अटैच करने की। तो बढ़ते हैं दोस्तों आगे, सेव कर दिया, क्रिएट रिपोर्ट करता हूँ। अब यहाँ से ई टेक्स्ट का एक्चुअल फंडा आपको समझ में आएगा। थोड़ा जूम को छोटा कर लेता हूँ क्योंकि ये दिखता नहीं है। यहाँ पर आ गया, कैंसिल कर दिया दोस्तों। मैं स्टैंडर्ड तरीके से नहीं जाने वाला हूँ, मैं अपना टेम्पलेट लगाने वाला हूँ, तो ओके कर दिया। अब जब मैं ऐसा करता हूं तो मेरा डेटा मॉडल जिस पे क्लिक करके मैं आया था, क्रिएट रिपोर्ट क्लिक करके, उसका लिंक यहां से हट जाता है। मुझे यहाँ पे अपना डेटा मॉडल सेलेक्ट करना है। ये मेरा डेटा मॉडल था, ये मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया। डेटा मॉडल देखिए यहाँ पे दिख गया आपको डेटा मॉडल। अब क्या करना है, मेरे पास लेआउट रेडी है, स्टैंडर्ड टेम्पलेट का लेआउट रेडी है, तो मैं स्टैंडर्ड टेम्पलेट के लिए यहाँ पे क्लिक करूंगा। किस नाम से अपना बना रहा हूँ, मैं EDI डाल देता हूँ। EDI के नाम से मैं एक टेम्पलेट डाल रहा हूँ। यहाँ पर जाता हूँ, चूज करता हूँ Oracle Shooter वाला कॉलम। EDI template ऑलरेडी बना हुआ है, ओके कर दिया, टेम्पलेट भी आ गया। यहाँ पर लिस्ट ऑफ वैल्यूज में ध्यान देना है, यहीं पर सेग्रीगेशन है दोस्तों। eText template in generally जब आप एक्सएमएल बेस आरटीएफ वाली टेम्पलेट वाली बनाते हो तो आप आरटीएफ टेम्पलेट हमेशा चूज करते हो। ई टेक्स्ट के केस में आपको eText template चूज करना है दोस्तों, ये वाला, ठीक है। फिर अपना सेलेक्ट कर लेना है क्या, इंग्लिश इंडिया, ये सेलेक्ट कर लिया, अपलोड कर दिया, अपलोड हो जाएगा और इस रिपोर्ट को यहाँ पर सेव कर देंगे। अब हम सेव करेंगे, एक देखिए यहाँ पर मेरा टेम्पलेट अपलोड हो गया। सेव करते हैं दोस्तों इसको। सेव करने के लिए EDI template based report, simply इसको ओके कर देता हूँ। सिंपली एक्सएमएल लेआउट बनाया, छोटी सी क्वेरी यूज करके एक EDI template बना दिया। EDI template आपको इजीली मिल जाएगा दोस्तों मेरे ब्लॉग पे, बिल्कुल परेशान नहीं होना है वहां पर। या मैं अपने इसी वाले वीडियो के अंदर एक आपको लिंक भी दे दूंगा जहां से आप मेरे ड्राइव से इसको डाउनलोड कर पाओगे। अब अपनी रिपोर्ट का व्यू देखते हैं, तो व्यू रिपोर्ट करता हूँ, एक बार सेव पे क्लिक कर लेता हूँ। सेव हो गया, ग्रीन आ गया। व्यू रिपोर्ट करता हूँ दोस्तों। व्यू रिपोर्ट पे मेरे को EDI template का स्ट्रक्चर दिख जाना चाहिए सक्सेसफुली। यहाँ पर जो EDI का लेआउट मैंने बताया था, इस टेम्पलेट को यूज करके किस तरीके का आउटपुट बनेगा दोस्तों, मेरा बनेगा कुछ इस तरीके का आउटपुट, ये वाला। तो देखिए यहाँ पर मेरी रिपोर्ट का आउटपुट सिंपली यहाँ पर आ गया, कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ, इजी स्टेप्स में बन गया। अभी तो मैंने आपको बिल्कुल नॉर्मल बनाने के लिए बताया है कैसे, जब बैंक का फॉर्मेट आएगा तो आप बहुत अच्छे तरीके से इसको डिजाइन कर सकते हो विद इंफॉर्मेशन। तो होपफुली ई टेक्स्ट वाला ये फंडा आपको बहुत पसंद आया होगा। EDI template को यूज करके किस तरीके से रिपोर्ट बना सकते हैं ये भी आपको समझ में आया होगा। सो दोस्तों छोटी सी इंफॉर्मेशन अगर आपको समझ में आई हो, आपके नॉलेज की रही हो या आपने इससे कुछ सीख लिया हो तो इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा उन मेरे भाइयों के साथ जो आगे बढ़ना चाहते हैं, जो चीज़ों को सीखना चाहते हैं, जो नए नए कंसेप्ट को लर्न करना चाहते हैं। मेरे को मोटिवेट करने के लिए, मुझे आगे बढ़ाने के लिए, सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। फिर से मुलाकात होगी एक नए वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। Thank you so much.